सस्रिकाल मैं सोमस होता ते तुसी वेख रहे हो एवन पंजाबिटी भी राजसवा होवे चाहे लोगसवा सवाल लाँ दे दाइरे दे वेचे हमेशा वास्ते मजूदा सरकारा उंदियाने और उना दे कोडो ही सवाल पुछे जान दे ने और कई वार ता लोगसवा जा राजसवा दे वेचे जेहा महाल बन जान दा है कि चारे पासे किसे दी गल नू लेके जड़ा हासा है ओ अपा अकसर वेख दे हाँ कोई नो कोई जेही गल हो जान दी है जिसनू लेके पूरे राजसवा दे वेचे लोगसवा दे वेचे एक बहुत बदिया महाल हो जाना है जो हर एक नितामा दे चेरे ते खुशी हुंदी है नितामा दे चेरे ते जरूर खुशी वेख दे हां कि पबलिक दे चेरे ते खुशी हुंदी है जा नहीं यह सबाल अज भी बरकरार है लेकिन अजे राज सबादे बिच मनोज चाहा बलो बकैदा तोरते के अजे ही गल बात कीती है के मतलब तारमा और अफीम बारे उन्हें ने कोई गल बात कीती है और जड़ी गल बात है तुसी शुरू तो लाके आकर तक जरूर सुननी है सुनो गल बात प्रोफेसर मनोज कुमार जा नाइन मिनिट्स जी सर वाकिफ हूँ शुक्रिया सर बिल्कुल शुक्रिया सभापती मोहद है एक छोटी कहानी से शुरू करना चाहता हूँ हमारे विश्व विद्याले में एक सिक्षक थे वो कह रहे थी कि एक सेठ थे राजस्थान में अचानक साप साप चिलाने लगे तो लोग आए बोले क्या हुआ बोले काटा तो नहीं ना बोले काटा नहीं रस्ता देख गया है यह तो मैंने कहा है यह तो मैंने कहा है असल में कई वर्ष पुर्व भी देखा इस देश में आज भी देख रहे है जब बहुत बड़ी सत्ता आती है ना तो कई ख्यालात आते हैं कुछ अच्छे होते हैं और कुछ लगता है जिसको हम कहते हैं लोएस ठांगिंग फूर्ट मैं और मेरी सीनियर कलीग जयाजी हम लोग बात कर रहे थे इतने पावर का करोगे क्या कम है क्या इतने राजियों में सरकार है केंदर में सरकार है 303 का पहुमत है उसके बावजूद अगर किसी निर्वाचित सरकार को लेकर के ये आपकी प्रणाली हो कारे प्रणाली हो जहां कि सुप्रीम को ग्यारा मई को सुप्रीम कोट का अबजरवेशन वहा मेरे कई कलीक कह संबाबता हमारे हमारी सरकार ने सोचा होगा कि वेकेशन में जाने से पुर्व उनको कुछ ऐसा पकड़ा दो कि अभकाश में भी वो सोचते रहे इसके बारे में तो उन्होंने 19 मई को ये ओडिनेस लेकर के आए अब जजों का काम था कि इस पर लगातार सोचते रहे हैं सर इससे पहले कि मोटा मोटी कुछ बुंदू पर मैं आओं मेरे कुछ साथी वो जिन्होंने लोगसभा में वोट किया है most likely they'll do the same here हना कि लोगसभा के बारे मैं जिक्र नहीं करना चाहता था मानिय सवापती महद है diversity शब्द का आप बहुत जिक्र करते हैं हम सब उसमें rejoice करते हैं हमारी pride है वो लेकिन एक मंत्री महोदिया diversity बोलते बोलते बोल गई कि India is complicated सर बचपन से लेके आज तक India complicated नहीं लगा कभी ये record में है परलेमेंट के इसलिए मेरी चिंता है इंडिया complicated नहीं है सर बड़ा सहज सभाव है इंडिया का महासागर वाला है सर सब कुछ समा जाता है मज़ब हो धर्म हो जाती हो कौम हो कोई हो लेकिन इसको जब तालाब बनाने की आप कोशिश करते हैं तो महासागर तालाब नहीं बनना चाहता हूँ सर फोर ओल दोस फ्रेंड्स बड़ी अच्छेशी बात कहीई इक्वी डिस्टेंस सर इक्वी डिस्टेंस का मतलब होता है न्यूट्रालिटी जब चुहे की पूछ पे हाथी का पाउँ पढ़ा हो तो न्यूट्रालिटी उस चुहे से पूछे कुसको कैसा लग रहा है तो मैं समझता हूँ इसलिए सर एक शेर अर्ज किया है आज बड़े शेर पढ़े गया है सुधान सुजी ने पढ़ा तो मैं भी एक अर्ज करता हूँ सर ये परोश के मुल्क से आया है तुम तकल्लुफ को भी इखलास समझते हो फराज तुम तकल्लुफ को भी इखलास इखलास मतलब ट्रू फ्रेंट्श तुम तकल्लुफ को भी इखलास समझते हो फराज दोस्त होता नहीं है हर कोई हाथ मे लाने वाला आपकी पेशे नज़र है तो मैं ये कहना चाह रहा था सर्द एक चीज और मुझे बड़ी अच्छी लगी उस दिन हमारे मानिय ग्रीमंत्री जी ने जवाला नहरू जी को कोट किया एक पल को मुझको लगा कि इस शांती वन में अस्थियां कसमसा गई होंगी ये हुआ क्या ये हुआ क्या फिर अम्बे उनके पक्ष में तरका जाता है सब बिश्विद्याले में मढ़ाता हो तो पीएजडी के स्टूडेंट्स को साइटेशन हम लोग सिखाते हैं इसको कहते हैं एथिकल साइटेशन एथिकल साइटेशन में ये नहीं होता है कि सेमी को लोन के बाद का ले लिया और शुरू वा रिलीजन इस साइब ऑप्रेस्ट क्रीचर दे हाट ओफ ए हाटलेस वर्ड और सोल फोलेस कंडिशन इस दो ओपियम वाप पीपल सर अब इसमें क्या किया हमने सिर्फ ओपियम वाला लाइं निकाल लिया और मार्क्स को कह दिया कि धंभी रोधी था साइटेशन बहुत इंप ँद्दा कि मैं बीजे पी के खारेपनाली का विरोधी हूं सर वह एक पॉडिकल रיאלिटी है हम भी एक पॉलिटीकल रियालिटी है हम शतृता की जुबान से हमें एक दूसरे को संब्यद हम नहीं करना चाहीए न सदन में न सदन के बाहर सहाब हम इंदियन मुझाहिदीन नहीं है साव हम इस्टीन या कंपरी नहीं है हम वह भारत वर्ष हैं जिसको महासागर में ने कहा और उस महासागर में आप भी हैं आम भी हैं हम और आप एक दुसरे की कीमत पर नहीं है तो सर में यह कहना चाहता था कि यह प्रतिगामी बिल है सार आपको घंटी नहीं बजाना परेगा मैं प्रामिस करता हूँ पक्का उसी में खतम कर दूंगा सार प्रतिगामी मैंने क्यों कहा दुनिया देख रही कि हम कितना प्रोग्रेसिव लेशलेशन ला रहे हैं सार ये मुझे जो चिंता इसमें ये हो रही है कि मानिय सर वोचिन्याले ने एक मिर ने दिया सर कुछ सोच के दिया होगा ना आप अक्सर कहते हैं कि नहरू नहीं चाहते थे अरे निहरु छबपन में नही चाहते थे सरसथ वर्ष बीट गया है हकीकत नहीं बदलती क्या नहीरु के टाइम में हम सारजनिक छ्छेत्रों में कितना ध्यान देते थे और अज हम बेचने पे ध्यान दे रहे हैं ये फरक आया है ना सर अगर ये प्रियोग सफल हुआ अगर सापने रस्ता देख लिया तो कल को उन पर भी गाज गिरेगी जो है निट्रालिटी और एक्वी डिस्टेंट के नाम पर नजने कहा का सोच रहे हैं सर हम तब भी आपके साथ होंगे ये तो गारंटी है सर हमारे पस कोई दिकल्पी नहीं परेशान हतास लोगों के पक्ष में खड़ा होना हम तो कश्मीर चल रहा था उस वक्त आम आदमी पाटी ने कोई और पोजीशन लिया था आज उनको समझ में आ रहा होगा कि क्यों उस वक्त वो पोजीशन लिया और आज मैं ये कह रहा हूं कि कल को किसी राजी के साथ होग अगर बिरोक्राट्स मिनिस्टर को उत्तरदाई नहीं है सर ये अराजक्ता को जन्म नहीं नहीं देगी क्या हूं मैं दिल्ली के जन्ता अगर मैं दिल्ली सरकार हूं मैं दिल्ली की जन्ता के लिए उत्तरदाई हूं जैसे राघव कह रहे था अगर कोई विसंगती कहीं आत इंगित कर रही है कुछ मैं ये कहना चाह रहा था सर और मैं समझता हूँ कि ये बात मैं कहकर के और टू थाटी नाइन डबले के बारे में जो बात है कही गई है मैं उसको दोहराना नहीं चाहता सिर्फ मैं एक चीज पर आओंगा कोरम सर ये कमाल का कोरम हुआ तीन में से दो होंगे मुख्यमंत्री बेचारा चेर्मन है बहुत अच्छी बात कही उन्होंने चेर्मन विदाओट चेर्मन है वो अगर दो मिनट लेट भी पहुंचेंगे तो कोरम डिसाइड कर लेगा क्या करना है दिल्ली के लिए सर इट इस नौट कोरम इट इस अच्छी अन्स्टूमन तो डिसिमेट देशिमेट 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 अइडिया अफ एलेक्टेज गवर्नमेट सर एलेक्ट बास केशब राओजी की स्रेणी में सर एक सोल डिस्क्रेशन का मामला आया है सोल डिस्क्रेशन और यह मैं आगरह करूँगा मानियद लिह मंत्री जैसे हमारी महामहिम रास्टपती के लिए भी जो संदर्व आते हैं न टू एड एन अडवाईस अफ दे काबिनेट और दे मिनिस्ट्री सर उनका में सोल डिस्क्रेशन नहीं होता है यह तो एक तरह से मुझे सोल लेस डिस्क्रेशन दिख रहा है आत्मा विहीन डिस्क्रेशन सर यह उसमें नहीं फिट बैठता है सर एक और चीज़ मैं अभी कल गुगल कर रहा था सर फेडरलिजम पर दो बहुत महत्पुन कोट मिले इंट्रेस्टिंग लोगों की एक चंद्रबाबु नाइडू जी का एक नविन पटनायक जी का वो कोट मैं पढ़ना नहीं चाहता हूँ बस मैं बता देना चाहता हूँ आकरी सर ये पेशे नजर तमाम लोगों के जो कहते हैं अपील करते हैं कि साहब मदद करो इस बिल पे तो दुस्यान जी कहके गए थे कि उनकी अपील है कि हम उनकी मदद करें चाकू की पसलियों से गुजारिश दोते की है सर ये चाकू पसलियों से कह रही है हमारी मदद करो सर ये आसान मामला ने लिए जाहिन सर जाहिन